करोना के वरेसी इंडिया 21 दिन के लिए लॉकडाउन में है तो हूप आप सब अपने अपने घरों में सेफ है और अत्यावशक चीजों के लिए बाहर निकलते होंगे लॉकडाउन में कुछ नया ट्राय करने के लिए इस बार के वीडियो में इंफोमेशन आपको योगेश द अपते हैं और फिक कैंडी से नुवारा एलिया कैसे जा सकते हैं यह पिस्व में हम चाहेंगे नुवारा एलिया से एला तक और वे विश्फु प्रसिद प्रयून रासे से एला बसीद है तीन चीजों के लिए एला रॉक नाइनक्स पिर्च और लिटिल एडम स्पिक तो च आज हमारा पाचवा दिन है और अभी हम नुवारा एलिया में बैठे है एक बहुती सुन्दर लोकेशन पे यह हमारा पीछे रूम है जहां राद बार बिठाए थे सुए थे अभी हम थोड़ा रेडी हो चुगे है हमारा नेक्स ट्रेन पकड़ने के लिए जो है नुवार तक मैं तो नुवारा एलिया से निकल कि हम नानो आया जाएंगे नानो आया से ट्रेन पकड़ेंगे एला के लिए यह एप्रोक्शनेट तीन गंडे का सफर है और यही बहुत ही फेमस रोटे बूल सकते जहां से बहुत लोगने फोटो डाला है गुगल पे अलोग उसको दे पक्राइब लोगने वोटो आएंगे लोगने लोगने बुण्दा पुलाँ से रहेंगे प्रेन का सफ़र बैसी ही था जैसे हमने सोचा था शांदार सबलस्त हमें नानो ओया से एला आने को तीन खंटे थे तीन खुपसरत खंटे एला पोच में वाद हमने थुबा खाना खाया और टिंकल पड़े इस सुंदर नगर में टेंग आज हम है एला में हमारा प्लान है दो चीज करने का फिलाल तो एक तो है नाना प्रिच और इसके बाद जाएंगे हम लिटल आदम स्पीड ठीव सारा राम करने के बाद हम निकल पड़े नायनाग स्पीच की वत नायनाग स्पीच आप दो दरिगे जा सकते हों याद टुक टुक से याद योग ट्रेक करते हुए हम ट्रेक करते हुए गले ट्रेक करास बहुत आसाने और आपको बहुत सारी दिशाही दिखेंगी आ जैसे कि आप देख सकते हो यह है नाइन आक ब्रजी आप अगर काउंट करोगे तो बरबर 9 आक दिखता है और उसके पर उसका नाम गिरा है प्रिच पे दो घंटे का फोटो शूट करने के बाद हम निकल पड़े इडिन आप स्पीक के लिए इडिन आप स्पीक के चोटी तक का रास्ता आसान दो नहीं के फित्ते पर मुश्किल भी नहीं है हमें तकरीब मुश्किल गंटे लगें पहार के चुटी तक कुछ मुटी तक कुछ में हमें हास्ते हुए है है अभी है हम लिटल अडम स्पीक पे अरावंड 35 मिन चड़ने के बाद यहां से बहुत अच्छा व्यू है अगर आपको यह पसंद आया तो लाइक कीज़े शेर कीज़े अगर आपको सबस्काइब जरुड़ कीज़े और अको पसंदे है तो अरावं कीज़ेंग